हेलो फ्रेंट्स, वेल्कम बैक तो आर यूट्यूब चैनल, दू यूनू, सो आज किस वीडियो में बात करेंगे, आप घर बैटे ओनलाइन अर्णिंग कैसे कर सकते हैं, अगर आपको आर्टिकल्स लिखने पसंद है, ब्लॉगिंग करना पसंद है, तो इस वीडियो को एंट तक देखें, ब्लॉगर वेबसाइट के हल्प से आप फ्री में ब्लॉग्स बना सकते हैं, ब्लॉगर एक फ्री सर्विस है, जिस पर आप जाकर ब्लॉग बना सकते हैं, और गूगल एड्सेंस के दुरूप ऐसे भी कमा सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ब्लॉग ब इसके बाद आपको यहाँ पर एक create your blog का option दिखाई देगा, इस पर click करिए इसके बाद आपको need होगी आपके gmail id की, अगर आपके पास gmail id है तो अच्छी बात है और अगर नहीं है तो आप नहीं बना सकते हैं इसके बाद आपको डालना होगा अपना password और enter कर दीजे इसके बाद ही आपके ब्लॉग का टाइटल पूछ रहा है जो अभी के लिए skip कर दीजे इसके बाद आपको अपने ब्लॉगिंग अकाउंट का नाम टाइप करना होगा यहाँ पर आपको create blog का option दिखाई देगा इस पर click कर ये और आपके सामने कुछ इस तरह से एक window open हो जाएगी यहाँ पर आपको अपना टाइटल डालना पड़ेगा किसी भी blog का टाइटल उस blog के लिए बहुत important होता है तो टाइटल को बड़ा source समझ के रखे तो यहाँ पर हम smart phone से related blog बना रहे हैं तो उसी से related हम टाइटल भी रखेंगे तो यहाँ पर हम टाइटल रख देते हैं latest smartphones 2021 अब next कर देते हैं इसके बाद ही आपसे address पूछ रहा है इसके बाद हमें address डालना है address किसी भी blog का URL हो सकता है जैसे आपको यहाँ blogger का URL दिखाई दे रहा है www.blogger.com इसी तरह से यहाँ पर जो address आता है वो .com करके नहीं आएगा क्योंकि आप blogger पर एक free blog बना रहे हैं तो उहाँ का URL आएगा आपके title के name के साथ .blogspot.com में दिखाई देगा तो पहले हम address में smart phones 2021 डालके देख लेते हैं देखिए हमने कुछ इस तरह name रख दिया है और अगर यह name किसी ने पहले से नहीं लिया होगा तो यहाँ पर this blog is available लिखा जाएगा और यह name किसी ने पहले से ले रखा होगा तो यहाँ पर लिखा जाएगा sorry this blog address is not available तो यहाँ पर हम smart phones 2021 under 30,000 add कर देते हैं अब आप देखिए यह name available है यहाँ से save कर देते हैं इसके बाद बात आती है blog के theme की तो यहाँ पर blogger ने कुछ free templates दिये हैं आप उनका use कर सकते हैं तो यहाँ पर हम सबसे simple theme ले लेते हैं यहाँ से apply कर देते हैं कुछी सेकंड्स में आपका ब्लॉक रेडी हो जाएगा तो न्यू पोस्ट या न्यू आर्टिकल लिखने के लिए आपको जाना पड़ेगा न्यू पोस्ट पर अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ पेश दिखेगा यहाँ पर आपको उपर पोस्ट टाइटल डालना पड़ेगा इंदी और इंगलिश दोनों में से कोई भी फॉन्ट यूज कर सकते हैं तो आप हम पोस्ट टाइटल डाल देते हैं यह जो पेज है आपका इसमें सबसे उपर टाइटल और नीचे आपका जो भी आर्टिकल हो आप उसे टाइप कर सकते हैं टॉपिक को टाइप करने के लिए यहाँ पर अलग अप्शन्स दिये हुए हैं फर्माटिंग के लिए बोल्ड, इटालिक, अंडर लाइन है आप अगर फॉन का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं इसके बाद में लिंक का ओप्शन आता है यह हाइपर लिंक की तरह काम करता है इसके बाद इमेज यहाँ से आप कहीं से भी इमेज इंसर्ट कर सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन है वीडियो का तो अगर आप यूट्यूब से वीडियो इंसर्ट करना चाहते हैं तो सिंपल टाइप कर दीजे अपनी वीडियो का टाइटल और उससे रिलेटिट सभी वीडियो यहाँ पर आ जाएंगी जिस भी वीडियो को आप चाहें सेलेक कीजिए और ओके कर दीजिए तो आप देखेंगे आपके ब्लॉग पर यह वीडियो जो है वो आ गई है अब बस आपको यहाँ से पब्लिश करना है और पब्लिश करते ही यह जो आटिकल है यह आपके ब्लॉग पर डिस्प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा तो अब हम देख लेते हैं कि हमारा ब्लॉग इस आर्टिकल के साथ कैसा दिखाई देता है अब आप देखेंगे जो हमने टाइटल रखा था वो इंटरनेट पर पब्लिश हो चुका है और अगर आप अपने ब्लॉग का डिजाइन अभी की अभी चेंज करना चाहते हैं तो बस आपको जाना होगा थीम्स के ऑप्शिन्स पर और यहां से आप कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं तो कुछ इस तरह से दिखेगा आपका न्यू ब्लॉग तो ऐसे ही आप अपने और ब्लॉग्स भी प्लेडी कर सकते हैं तो थैंक यू फ्रेंज अगर आप कोई वीडियो इंट्रेस्टिंग लगी हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और मेरी यूट्यूब चैनल डू यू नो को सब्सक्राइब करें आने वाली वीडियोस के लिए इस टैनल पर बने रहें